Regular Markov Chain. आज हम Regular Markov Chain के बारे में पढ़ेंगे। तो Regular Markov Chain क्या होता है, अगर हम सिंपल वर्ड्स में कहें तो if its transition matrix is regular, ऐसा Markov Chain जिसका ट्रांजिशन मैट्रिक्स रेगुलर हो तो उसको हम कहते हैं Regular Markov Chain. अब रेगुलर ट्रांजिशन मैट्रिक्स से क्या मुराद है? इससे मुराद है if some power of P, P यानी transition matrix, has only positive entries. तो इस बात का क्या मतलब है, इसको समझने के लिए हम कुछ एग्जाम्पल लेंगे। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक मैट्रिक्स है P, जिसकी वैल्यू है, जिसके एंट्रीज हैं 0.8, 0.2, 0.6 और 0.4। तो इस मैट्रिक्स को अगर हम देखें तो इस मैट्रिक्स के सारे एंट्रीज क्या हैं, ग्रेटर देन 0 है, यानी कि पॉजिटिव है। तो इसको हम कहेंगे कि P जो है वो एक रेगुलर मैट्रिक्स है। अब P या P की कोई भी एक पावर भी अगर उसके एंट्रीज पॉजिटिव आ जाएं तो वो रेगुलर ट्रांजिशन मैट्रिक्स कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल एक और मैट्रिक्स है, उसको मैं B नाम दे रही हूँ ताकि इस नाम के साथ कंफ्यूज ना करें। इसके एंट्रीज हैं 0.2, 0.8, 1 और 0। अब अगर इस मैट्रिक्स को देखें तो इसके सारे एंट्रीज ग्रेटर देन 0 नहीं है। यहाँ पे ये एक ये नॉन पॉजिटिव एंट्री है, ये एंट्री पॉजिटिव नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, इनिशियली B जो है वो इसमें कोई एक एंट्री ऐसा है जो पॉजिटिव नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, हम B के पावर्स को चेक करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल हम चेक करते हैं B square, तो B का B से प्रोडक्ट लेके चेक करते हैं। तो B power 2 में सारे एंट्रीज क्या हैं, ग्रेटर देन 0 है, यानी कि पॉजिटिव है। तो किसी भी मैट्रिक्स के अगर कोई भी रैंडम पावर जो है वो क्या आ जाए, उसकी सारे एंट्रीज पॉजिटिव आ जाए, तो ऐसे मैट्रिक्स को हम क्या कहते हैं, ऐसे मैट्रिक्स को रेगुलर ट्रांजिशन मैट्रिक्स कहा जाता है। इसी तरह हर मैट्रिक्स रेगुलर ट्रांजिशन मैट्रिक्स नहीं होता। मिसाल के तौर पे C एक मैट्रिक्स है, C is equal to 1, 0, 0.6 और 0.4 इसकी एंट्रीज हैं। अब अगर इन एंट्रीज को देखें, इनिशियली C हमारे सामने नज़र आ रहा है कि रेगुलर ट्रांजिशन मैट्रिक्स नहीं है क्योंकि यहाँ पे 0 है। तो हम इसकी पावर लेके देखते हैं तो ये C power 2 किसकी इक्वल आएगा, C को C से मल्टीप्लाई करके देखें तो ये इक्वल आ जाता है 1, 0, 0.84 और 0.16। अगेन इस मैट्रिक्स को देखें तो इसमें अगेन एक एंट्री 0 है, ये पॉजिटिव नहीं है। तो अब आगे अगर हम C3 find करना चाहें तो हम क्या करेंगे, इस मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे मैट्रिक्स C से।
तो ये आ जाएगा 0.4 इस तरह से। लेकिन अगर आप इसमें एक चीज़ नोट करें तो यहाँ पे फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम, इन दोनों का आंसर हमेशा ज़ीरो आएगा, क्योंकि one into zero zero, zero into यहाँ पे जो कुछ भी मर्जी हो ज़ीरो आ जाएगा। तो इसका मतलब इस पोजीशन वाला एंट्री जो है वो हमेशा ही ज़ीरो आएगा, चाहे आप सी की जितनी मर्जी पावर्स ले लें। तो इससे हमें ये पता चला कि सी क्या है, सी एक रेगुलर मैट्रिक्स नहीं है। तो जो मैट्रिक्स रेगुलर हो उससे रिलेटेड ट्रांजिशन, सॉरी, इससे रिलेटेड Markov Chain को कहते हैं Regular Markov Chain. अब ऐसा स्टेट मैट्रिक्स जिसका ट्रांजिशन मैट्रिक्स रेगुलर हो उसमें कोई ना कोई स्टेशनरी मैट्रिक्स होगा। उस एक टाइप के स्टेट मैट्रिक्स को क्या कहा जाएगा? स्टेशनरी मैट्रिक्स कहा जाएगा। तो एक स्टेट मैट्रिक्स स्टेशनरी मैट्रिक्स कब बनेगा? S is a stationary matrix if S P is equal to S. बात का मतलब ये है कि उस स्टेशनरी मैट्रिक्स को, एस को स्टेशनरी मैट्रिक्स तब कहा जाएगा जब वो मैट्रिक्स उस फॉर्म में आए कि इसको जब पी के साथ मल्टीप्लाई करें तो आंसर पे कोई फ़र्क नहीं पड़े। Where S is greater than equal to zero, S I यानी एस के सारे एंट्रीज क्या होंगे, वो greater than equal to zero होंगे और आई की वैल्यू वन से लेके एन तक कुछ भी हो सकती है। And S one plus S two और इसके सारे एंट्रीज का सम हमेशा वन के इक्वल होता है। वो तो किसी भी स्टेट मैट्रिक्स के लिए ये कंडीशंस होती हैं। तो अब ये S P is equal to S कैसे आता है ये समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे पास एक स्टेशनरी मैट्रिक्स है पी जिसके एंट्रीज हैं 0.8, 0.2, 0.6 और 0.4। ये हमारे पास ट्रांजिशन मैट्रिक्स है और ये क्लियरली नज़र आ रहा है कि ये एक रेगुलर मैट्रिक्स है और इसके अगेंस्ट हमें इनिशियल स्टेट मैट्रिक्स दिया हुआ है एस नॉट जिसकी वैल्यू है 0.1 और 0.9। अब इस इंफॉर्मेशन की हेल्प से हम एस वन फाइंड करेंगे, इनको मल्टीप्लाई करके S one is equal to S naught into P, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगा 0.62 और 0.38। इसी तरह से एस टू फाइंड करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 0.724 और 0.276। और इसी तरह से बाकी स्टेट मैट्रिक्स भी फाइंड करते जाएं तो ये हमारे सामने आ जाएंगे state matrix S one, S two, S three, S four, S five और एस सिक्स तक मैंने फाइंड किया है। अब इसमें आप एक चीज़ नोट करें तो फर्स्ट है 0.62, वहाँ से चेंज आया 0.724, उसके बाद है 0.7448, फिर 0.74896। तो अगर आप ये नीचे देखते जाएं तो इनमें जो चेंज है वो स्लो होता जा रहा है। 7448, फिर 748, फिर 749 और फिर 74 nine nine. तो इसका मतलब ये चेंज क्या हो रहा है, स्लो होता जा रहा है। इसी तरह इस तरफ भी देखें तो चेंज स्लो होता जा रहा है। तो इस स्टेट को क्या कहेंगे, इसको कहेंगे स्टेडी स्टेट, यानी इसमें चेंज बहुत स्लो होता जा रहा है और किसी फिक्स नंबर की तरफ वो अप्रोच कर रहा है। और यहाँ से हमें पता चल रहा है कि ये किसके क्लोज जा रहा है, ये क्लोज जा रहा है, फर्स्ट एंट्री जा रहा है क्लोज 0.75 के और सेकंड एंट्री क्लोज जा रहा है 0.25 के। तो हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि जैसे जैसे आगे हम मज़ीद मल्टीप्लाई करते जाएंगे S seven, S eight, S nine, तो एक स्टेज आएगा जहाँ पे एस एग्जैक्टली इसके इक्वल आएगा। तो हम इस मैट्रिक्स से अपने ट्रांजिशन मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं। इसकी वजह यह है कि ये मैट्रिसेस आहिस्ता आहिस्ता इस मैट्रिक्स को अप्रोच कर रहा है। तो अज्यूमिंग that कि इससे आगे मज़ीद वैल्यू नहीं बढ़ेगी, हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं ट्रांजिशन मैट्रिक्स से। अगर उसका प्रोडक्ट आ जाए अगेन इसी के बराबर, तो इसका मतलब ये हमारा स्टेशनरी मैट्रिक्स है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एस पी, एस है 0.75 और 0.25 और पी है ये हमारे पास ट्रांजिशन मैट्रिक्स। इसको मल्टीप्लाई करके देखते हैं। जब इसको मल्टीप्लाई किया है तो हमारा आंसर आया है 0.75, 0.25। अब यहाँ पे अगर नोट करें तो ये दोनों एग्जैक्टली इक्वल हैं, इसमें और इसमें कोई फ़र्क नहीं है। इसका मतलब जो ये एस है ये क्या है, ये एक स्टेशनरी मैट्रिक्स है। स्टेशनरी मैट्रिक्स क्या होता है, ऐसा मैट्रिक्स जिसके लिए जब वो ट्रांजिशन मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करे तो उस स्टेशनरी मैट्रिक्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़े, अगेन वही आंसर आए, तो इसको कहते हैं स्टेशनरी मैट्रिक्स। यहाँ पे आपने एक और पॉइंट भी नोट रखना है कि जो स्टेशनरी मैट्रिक्स होता है वो यूनिक होता है, वो एक ही होता है। तो जैसे स्टेशनरी मैट्रिक्स में क्या होता है, एस के हम कह सकते हैं आहिस्ता आहिस्ता अप्रोच कर रही होती है एस को, इसी तरह से जो ट्रांजिशन मैट्रिक्स होता है पी के वो अप्रोच कर रहा होता है किसी एक स्पेसिफिक मैट्रिक्स को, ट्रांजिशन मैट्रिक्स भी, जिसको हम कहते हैं लिमिटिंग मैट्रिक्स पी। जी पी के ऊपर ऐसे बार लगा के लिखते हैं और इसको हम कहते हैं लिमिटिंग मैट्रिक्स पी। तो ट्रांजिशन मैट्रिक्स का पावर लिमिटिंग मैट्रिक्स पी को अप्रोच कर रहा होता है और स्टेट मैट्रिक्स किसको अप्रोच कर रहा होता है, स्टेशनरी मैट्रिक्स एस को। तो आज की वीडियो में हमने Regular Markov Chain के कुछ इम्पॉर्टेंट एलिमेंट्स को पढ़ा।